एरवावी एरवावी।
हमारा देश Bharat Ek Gantantra है। गणतंत्र यानी रिपब्लिक और लोकतंत्र यानी डेमोक्रेटिक। आइए सुनते हैं Bharat Ek Gantantra क्यों और कैसे है। लेखक है Ashish kumar Trivedi, चित्र बनाए हैं Ashish kumar Trivedi, Kusha Kumar Barik, Olivia Fraser, Ravi Shukla, Shinsei Min Toy, Sugrib Kumar Juanga और Vishnu M Nair. ये Pratham Books प्रकाशन की पेशकश है। हमारा देश भारत एक गणतंत्र है। विश्व में कुल 206 संप्रभु देश है जिनमें 135 गणतंत्र है। भारत के अतिरिक्त अमेरिका, फ्रांस और रूस जैसे आधुनिक गणतंत्रों में कार्यपालिका को संविधान और जनता के निर्वाचन अधिकार द्वारा वैधता प्रदान की गई है। संप्रभु राष्ट्र ये उस राष्ट्र को कहते हैं जहां ऐसी सरकार हो जिसकी एक निश्चित भूभाग में सर्वोच्च सत्ता होती है। ये ऐसा राष्ट्र होता है जो किसी भी मसले पर किसी अन्य शक्ति या राष्ट्र पर निर्भर नहीं होता है, दूसरे राष्ट्रों से अपने बल पर संबंध बना सकता है। गणतंत्र का अर्थ, गणतंत्र वो राष्ट्र होता है जिसकी सत्ता जनसाधारण में समाहित हो, अर्थात राष्ट्र का मुखिया वंशानुगत नहीं होता है, उसको प्रत्यक्ष तौर पर या परोक्ष रूप से जनता द्वारा निर्वाचित या नियुक्त किया जाता है। इसका मतलब यह है कि जनता अपने बीच में से किसी व्यक्ति को सीधे तौर पर या अपने चुने हुए प्रतिनिधियों को मुखिया चुनने का अधिकार देकर सर्वोच्च पद पर बिठा सकती है। गणतंत्र से आशय सरकार के उस रूप से है जहां राष्ट्र का मुखिया राजा नहीं होता है। ये शासन की ऐसी प्रणाली है जिसमें राष्ट्र के मामलों को सार्वजनिक माना जाता है। राष्ट्र किसी शासक की निजी संपत्ति नहीं होता है। लोकतंत्र और गणतंत्र। लोकतंत्र उस व्यवस्था का नाम है जिसमें जनता सर्वोपरि होती है, शासन का रूप जिसकी एक संवैधानिक व्यवस्था भी हो। इस व्यवस्था के अंतर्गत फैसले या तो आम सहमति से लिए जाते हैं या फिर मत विभाजन के आधार पर। ये निर्णय सामान्य बहुमत से और कई बार जरूरी होने पर विशेष बहुमत से भी होते हैं। गणतंत्र का अर्थ उस शासन पद्धति से है जहां राज्य प्रमुख का निर्वाचन सीधे जनता द्वारा या जनता के चुने हुए प्रतिनिधियों के द्वारा किया जाता है, यानी राष्ट्र प्रमुख वंशानुगत या तानाशाही तरीके से सत्ता पर आसीन नहीं हो सकता है।
यह आवश्यक नहीं है कि प्रत्येक लोकतांत्रिक राष्ट्र गणतंत्र हो। उसी प्रकार कुछ गणतंत्र लोकतंत्र नहीं होते हैं। चीन, ईरान, म्यांमार, दक्षिण अमेरिका और अफ्रीका के कई देश गणतंत्र है, किंतु शासन व्यवस्था लोकतांत्रिक नहीं है। यहाँ राष्ट्राध्यक्ष वंशानुगत नहीं होता है, एक सामान्य व्यक्ति होता है, लेकिन शासन लोकतांत्रिक नहीं होता है। एक वंशानुगत राजा होता है, लेकिन असली शासन जनता द्वारा निर्वाचित संसद चलाती है। गणतंत्र दिवस। प्रत्येक वर्ष 26 जनवरी को भारत में गणतंत्र दिवस मनाया जाता है। इसी दिन 1950 में भारत सरकार अधिनियम 1935 को हटाकर भारत का संविधान लागू किया गया था। हालाँकि संविधान सभा द्वारा 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास को भारतीय संविधान अपना लिया गया था, किंतु उसे लागू 26 जनवरी 1950 को किया गया। 26 जनवरी को इसे लागू करने का एक खास कारण था। 1930 में इसी दिन भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस ने लाहौर में भारत का झंडा फहराकर भारत को पूर्ण स्वराज घोषित किया था। तब से लेकर 1947 में भारत की आज़ादी तक इस दिन को स्वतंत्रता दिवस के रूप में मनाया जाता रहा। उसके बाद भारत का संविधान इसी दिन लागू हुआ। गणतंत्र दिवस समारोह। भारत में गणतंत्र दिवस बहुत धूमधाम से मनाया जाता है। प्रमुख समारोह भारत की राजधानी दिल्ली में होता है। इसका आरंभ भारत के प्रधानमंत्री, रक्षा मंत्री तथा तीनों सेनाओं के अध्यक्ष द्वारा अमर जवान ज्योति पर शहीदों को श्रद्धांजलि देकर की जाती है। उसके बाद माननीय राष्ट्रपति द्वारा राष्ट्र ध्वज फहराया जाता है। ध्वजारोहण के बाद परंपरागत ढंग से 21 तोपों की सलामी दी जाती है। तत्पश्चात राष्ट्रपति देश के वीर सैनिकों को सर्वोच्च वीरता पुरस्कार, अशोक चक्र और परमवीर चक्र प्रदान करते हैं। भारत की सैन्य शक्ति का प्रदर्शन करने के लिए India गेट से राष्ट्रपति भवन तक भव्य परेड निकाली जाती है। भारत की तीनों सेनाओं, जल, थल एवं वायु की रेजिमेंट परेड में हिस्सा लेती है, जो राष्ट्रपति को सलामी देते हैं, जिन्हें तीनों सेनाओं का अध्यक्ष माना जाता है। भारतीय सेना द्वारा प्रयोग किए जाने वाले टैंक, वायुयान, अन्य हथियारों और उपकरणों का प्रदर्शन राजपथ पर किया जाता है। हमारे देश की विविध संस्कृतियों को दर्शाने के लिए विभिन्न राज्य व संस्थान अपनी झांकी निकालते हैं। देश के अलग-अलग हिस्सों को स्कूलों से आए हुए बच्चे नृत्य और संगीत के मनोरंजक व सांस्कृतिक विरासत को दिखाने वाले कार्यक्रम प्रस्तुत करते हैं। सीमा सुरक्षा बल के सिपाही मोटरसाइकिलों पर रोमांचक करतब दिखाते हुए राजपथ से गुजरते हैं।
गणतंत्र दिवस के कार्यक्रम के लिए हर वर्ष एक मुख्य अतिथि को आमंत्रित करने की परंपरा है। कुछ वर्षों को छोड़कर हर वर्ष किसी राष्ट्र के अध्यक्ष या प्रमुख व्यक्ति इस कार्यक्रम में हिस्सा लेते हैं। 1950 में इंडोनेशिया के राष्ट्रपति सुकर्णो को आमंत्रित किया गया था। 2017 में अबू धाबी के crown prince Sheikh Mohammed bin Zayed Al Nahyan पधारे थे। गणतंत्र दिवस समारोह 29 जनवरी को बीटिंग द रिट्रीट के साथ समाप्त होता है। इस कार्यक्रम में थल सेना, वायुसेना और नौसेना के बैंड पारंपरिक धुन के साथ मार्च करते हैं। ये समारोह रायसीना हिल्स पर स्थित विजय चौक पर आयोजित होता है। बीटिंग द रिट्रीट गणतंत्र दिवस आयोजनों का आधिकारिक रूप से समापन घोषित करता है। गणतंत्र दिवस समारोह से जुड़ी रोचक बातें। 26 जनवरी 1950 को पहला गणतंत्र दिवस राजपथ की बजाय इरविन स्टेडियम, जो आज का नेशनल स्टेडियम है, वहां पे हुआ था। उस समय नेशनल स्टेडियम के चारों तरफ चार दीवारी नहीं थी, लिहाजा पृष्ठभूमि में पुराना किला साफ दिखता था। 1950 से उन्नीस तक के मध्य गणतंत्र दिवस का समारोह कभी इरविन स्टेडियम, किंग्सवे, लाल किला तो कभी रामलीला मैदान में हुआ। 1955 से ही राजपथ पर नियमित रूप से गणतंत्र दिवस परेड की शुरुआत हुई। तब से आज तक ऐसा ही हो रहा है कि 8 किलोमीटर लंबी परेड की शुरुआत रायसीना हिल से होती है और वो राजपथ India गेट से गुजरती हुई लाल किला तक जाती है। 1950 में भारत के अंतिम गवर्नर जनरल चक्रवर्ती राजगोपालाचारी ने 26 जनवरी दिन बृहस्पतिवार को सुबह दस बजकर अठारह मिनट पर भारत को संप्रभु लोकतांत्रिक गणराज्य घोषित किया। इसके छह मिनट बाद डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद को गणतांत्रिक भारत के पहले राष्ट्रपति के रूप में शपथ दिलाई गई। उस समय गवर्नमेंट हाउस कहलाने वाले मौजूदा राष्ट्रपति भवन के दरबार हॉल में राजेंद्र बाबू के शपथ लेने के बाद दस बजकर तीस मिनट पर तोपों की सलामी दी गई। ये परंपरा सत्तर के दशक तक बनी रही। फिर बाद में 21 तोपों की सलामी दी जाने लगी, जो कि आज तक कायम है। राष्ट्रपति का कारवां दोपहर बाद ढाई बजे गवर्नमेंट हाउस, जिसे आज राष्ट्रपति भवन कहा जाता है, वहां से इरविन स्टेडियम, जिसे आज नेशनल स्टेडियम से जाना जाता है, इरविन स्टेडियम के लिए रवाना हुआ, जो कनॉट प्लेस और आसपास के क्षेत्रों का चक्कर लगाते हुए पौने चार बजे सलामी मंच तक पहुंचा। डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद 35 साल पुरानी लेकिन विशेष रूप से सुसज्जित बग्घी में सवार हुए, जिसमें छह बलिष्ठ ऑस्ट्रेलियाई घोड़े जुड़े हुए थे। इरविन स्टेडियम, नेशनल स्टेडियम में हुई मुख्य परेड को देखने के लिए पंद्रह हजार लोग मौजूद थे।
उन्नीस सौ इक्यावन से गणतंत्र दिवस का समारोह किंग्स वे, जिसे अब राजपथ कहते हैं, उस पर होने लगा, जिससे साधारण नागरिक उसमें बड़ी संख्या में समारोह को देख सके। उस समय जनपथ क्वींस वे के नाम से जाना जाता था। उन्नीस सौ इक्यावन के गणतंत्र दिवस समारोह में चार वीरों को वीरता के लिए सर्वोच्च अलंकरण परमवीर चक्र प्रदान किए गए। उस वर्ष से समारोह सुबह हुआ था और परेड गोल डाकखाना पर खत्म हुई थी। उन्नीस सौ बावन से बीटिंग रिट्रीट का कार्यक्रम आरंभ हुआ। इसका एक समारोह रीगल सिनेमा के सामने मैदान में और दूसरा लाल किले में हुआ। सेना बैंड ने पहली बार महात्मा गांधी के मनपसंद गीत अबाइड विद मी की धुन बजाई और तभी उसे प्रतिवर्ष ये धुन बजती है। उन्नीस सौ तिरपन में पहली बार लोकनृत्य और आतिशबाजी को सम्मिलित किया गया। उस समय आतिशबाजी रामलीला मैदान में होती थी। उसी वर्ष पूर्वोत्तर राज्यों त्रिपुरा, असम और नेफा, जिसका नाम अभी अरुणाचल प्रदेश है, के वनवासी बंधुओं को समारोह में बुलाया गया। जबकि सन 1955 में महाराणा प्रताप के अनुयायी और राजस्थान के गाडोलिया लुहारों ने पहली बार समारोह में भाग लिया। उस वर्ष परेड दो घंटे से ज्यादा चली। सन उन्नीस सौ चौपन में एनसीसी की लड़कियों के दल ने पहली बार गणतंत्र दिवस समारोह में हिस्सा लिया। उन्नीस सौ अट्ठावन से राजधानी में सरकारी भवनों पर रोशनी करने की शुरुआत हुई। सन उन्नीस सौ उनसठ से गणतंत्र दिवस समारोह में दर्शकों पर वायुसेना के हेलीकॉप्टरों से फूल बरसाने की शुरुआत हुई। उन्नीस सौ तिहत्तर में प्रधानमंत्री इंदिरा गांधी ने पहली बार अमर जवान ज्योति पर सैनिकों को श्रद्धांजलि अर्पित की। भारत का संविधान। भारत का संविधान हमारे देश को एक प्रभुसत्ता संपन्न, समाजवादी, धर्मनिरपेक्ष, लोकतांत्रिक गणराज्य का दर्जा प्रदान करता है। संविधान के आशय उन मौलिक नियम व सिद्धांतों से है जो कानून के रूप में लागू होते हैं। इन नियमों व सिद्धांतों के द्वारा राष्ट्र का संचालन होता है। भारतीय संविधान हमें कुछ मौलिक अधिकार व कर्तव्य प्रदान करता है। भारत के संविधान का निर्माण। संविधान निर्माण के लिए गठित संविधान सभा ने 9 दिसंबर 1946 को कार्य करना आरंभ किया था। इस सभा में भारत के विभिन्न राज्यों की सभाओं के निर्वाचित सदस्यों के द्वारा चुने गए सदस्य थे। डॉक्टर भीमराव अंबेडकर, जवाहरलाल नेहरू, डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद, सरदार वल्लभ भाई पटेल, मौलाना अबुल कलाम आजाद आदि इस सभा के प्रमुख सदस्य थे।
संविधान निर्माण में कुल 22 समितियां बनाई गई थी। इनमें सबसे प्रमुख समिति थी प्रारूप समिति। इस समिति के अध्यक्ष कानून के विशेषज्ञ डॉक्टर भीमराव अंबेडकर थे। इस समिति का कार्य संविधान की रूपरेखा तैयार करना था, अर्थात इसे लिखित रूप में प्रस्तुत करना था। संविधान निर्माण के कार्य के लिए संविधान सभा ने कुल 114 दिन बैठक की। इसकी बैठकों में प्रेस और जनता को भाग लेने की स्वतंत्रता थी। संविधान निर्माण के कार्य में दो वर्ष 11 माह और 18 दिन का समय लगा। 26 नवंबर उन्नीस को संविधान डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद, जो कि संविधान सभा के अध्यक्ष थे, उनको सौंप दिया गया। अनेक सुधारों और बदलावों के बाद सभा के 308 सदस्यों ने 24 जनवरी 1950 को संविधान की दो हस्तलिखित प्रतियों पर हस्ताक्षर किए। 26 जनवरी 1950 को भारतीय संविधान को लागू किया गया। भारतीय नागरिकों के मूलभूत कर्तव्य। भारतीय संविधान में नागरिकों के लिए 11 मूलभूत कर्तव्य बताए गए हैं, जो निम्न प्रकार है। प्रत्येक नागरिक का यह कर्तव्य है कि वो संविधान का पालन करे और उसके आदर्शों, संस्थाओं, राष्ट्रध्वज और राष्ट्रगान का आदर करे। उन उच्च आदर्शों की इज्जत करे, वह सदा अपने हृदय में संजोए रखे और उनका पालन करे जिन्होंने हमारे स्वतंत्रता आंदोलन को प्रेरित किया। भारत की प्रभुता, एकता और अखंडता की रक्षा करे और उसे अक्षुण्ण मतलब टूटने ना दे, बनाए रखे। देश की रक्षा के लिए तैयार रहे। भारत के सभी लोगों में समरसता और समान भ्रातृत्व की भावना का निर्माण करे, सभी को समान समझे तथा अच्छा व्यवहार करे। हमारी सामाजिक संस्कृति की गौरवशाली परंपरा का महत्व समझे और उसको आगे बढ़ाने में मदद करे। प्राकृतिक पर्यावरण की रक्षा और उसका संवर्धन करे, मतलब वन एवं वन्य जीवन को बचाने का काम करे। वैज्ञानिक दृष्टिकोण और ज्ञानार्जन की भावना का विकास करे। सार्वजनिक संपत्ति को सुरक्षित रखे, उन्हें नुकसान ना पहुंचाए। व्यक्तिगत एवं सामूहिक गतिविधियों के सभी क्षेत्रों में हमेशा ऊपर उठने का प्रयास करे। माता-पिता या संरक्षक 6 से 14 वर्ष के बच्चों को प्राथमिक शिक्षा प्रदान करे। ये संविधान का छियासीवां संशोधन है। भारतीय संविधान में दिए गए कुछ मूलभूत नागरिक अधिकार है जिन्हें मैं संक्षिप्त रूप में पढ़ना चाहती हूँ। समता का अधिकार, स्वतंत्रता का अधिकार, शोषण के विरुद्ध आवाज उठाने का अधिकार, स्वयं को निरपराध साबित करने का अधिकार, संस्कृति व शिक्षा का अधिकार, धर्म की स्वतंत्रता का अधिकार, संवैधानिक उपचारों का अधिकार।
और भी ऐसी बहुत सारी कहानियाँ या इंफॉर्मेशन सुनने के लिए ज़रूर आइएगा www.books-that-speak.com पर।
एरवाई एरवाई।